मुख्यमंत्री स्वदेशी गव संबर्धन योजना के वरानसी के लाभार्थियों की एक लाट्री विधी से लाभार्थियों का चैन हुआ है और हमारे वरानसी के मुख्य भी क्या सदिकारी के सामने ये हुआ है मैं जानना चाहूँगा कि यह क्या था और कैसे हुआ आज यह मुख्यमंत्री सुदेशी गव समर्दन योजना जिसका उदेश नसल जो प्रदेश में दुख-दुथ पादन बढ़ाने के लिए जो नसल इंप्रूमेंट का कारे किया जा रहा है उसे बढ़ावा देना जिसमें 80,000 की सबसेडी पश्यूओं पर दो पश्यूओं पर सरकार देगी और 45 दिन में जितने भी हमारे आवेदन आये हैं और जिनका सुकृति की गई है उनके अंदर उन्हें लाना होगा और 80,000 की सबसेडी उस उपरान सरकार देगी तो चुकि हमारे टार्गेट से संख् जो आवेदन की जादा थी पुरुषों में 67 और महिलाओं में और भी जादा लगभग 137 थी और 35-35 दोनों में सिलेक करना था तो इसलिए आज एक डिजिटल रूप से लॉट्री कराई गई है जिसमें सभी अंकों को रांडम नमबर देते हुए तो टॉस किया गया उसी आ अलग जगाओं के अलग लोग सामने आये हैं और सभी पूरी रिकॉर्डिंग के अंदर इस प्रक्रिया को रिकॉर्ड किया गया और चुकि ये प्रक्रिया खतम हो गई है और इसका शासन को इसके जो रिजर्ट से वो भीज दिये जाए जो सर्य लाभारती इसमें चैनित तो इसमें गाएं कहां से जैसे बाहर के प्रदेश से किसी अधर प्रदेश से खरीदना है तो ये प्रक्रिया इनको कितने दिन में पूरा करना होगा ये 45 दिन के अंदर इन्हें वो ये पूरी प्रोसेस पूरी करनी होगी जिसमें अच्छी नसलों की गाए गीर, साहिवाल इस तरीके से जो भी अच्छी नसिल की गाएं हैं उन्हें प्रदेश में लाना होगा अपने हां लाना होगा और अपना जो पिल है वाउचर है सब प्रसुत करना होगा 45 दिन के अंदर और यह जो लाभारती हैं इनको गाएं प्रदेश के बाहर जाके खरीदना पड़ेगा या कोई साधन ऐसा है कि जो यहां पर कोई मेला वगएर हो बाहर से लगा कि यार कुछ कई आज से बाहर से ही खरीद के लाना पड़ेगा मैं फारमर्दी जनलिस्ट के लिए कैलाज सिंग्वारानसी से यह पूरी प्रक्रिया मेरे सामने हुई और इसे देख के बड़ा संतुष्टी हुआ कि यह बिलकुल पारदर्सी धंग से किया गया और पारदर्सी धंग से इस स्वाबार्धियों का चैन हुआ है और यह प्रक्रियों का चैन है